हेलो एवरीवन, चलिए स्टार्ट करते हैं रियल नंबर्स का एग्जांपल नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। Show that every positive even integer is of the form 2q and that every positive odd integer is on the form 2q plus 1 where q is some integer. हमें क्या बताना है यहाँ पे, एवरी पॉजिटिव इवन इंटीजर जो है वो 2q की फॉर्म में होगा और जो ओड इंटीजर होगा वो 2q plus 1 की फॉर्म में होगा। और q क्या है यहाँ पे, कोई भी एक इंटीजर वैल्यू है। तो इसको हम कैसे दिखाएंगे, चलिए देखते हैं सॉल्यूशन इसका। सबसे पहले क्या मानेंगे हम यहाँ पे, कोई भी एक पॉजिटिव इंटीजर एज्यूम कर लेते हैं। तो क्या लिखेंगे, let a positive integer positive integer is equal to a. अब हमारे पास किस फॉर्म में दिखाना है हमें, 2q और 2q plus one की फॉर्म में। अब हमें पता है using Euclid algorithm a is equal to किसकी फॉर्म में होता है, bq plus are. तो यहाँ पे इसको कंपेयर करेंगे तो b की वैल्यू क्या हो गई बच्चों, 2 हो गई। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, वैल्यू ऑफ 2, वो value of b is equal to क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। क्लियर हो गई यहाँ पे बात। अब using Euclid algorithm, Euclid algorithm क्या होता है हमारा, a is equal to b q plus r, यही तो होता है। तो a की जगह क्या रखेंगे हम, a, और b की जगह क्या रखेंगे, 2, तो 2q plus are. अब ये जो रिमाइंडर होता है बच्चों वो कहां से कहां लाई करता है हमारा, जीरो के इक्वल होता है और लेस देन b होता है, यही तो होता है हमारा। तो यहां पे r की वैल्यू क्या हुई, zero less than equal to r less than b की वैल्यू है 2। तो r की पॉसिबल वैल्यूज क्या हुई हमारी यहाँ पे, possible values of possible values of r क्या क्या होंगी, जीरो के भी इक्वल हो सकता है तो r की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है, बट टू के यहां पे इक्वल का साइन नहीं है तो हमेशा टू से लेस होंगी। टू से लेस का मतलब जीरो और वन ही हो सकती है यहाँ पे पॉसिबल वैल्यूज ऑफ are. तो यहाँ पे केस फर्स्ट क्या होगा हमारा बच्चों, when r is equal to zero, r is equal to zero मतलब रिमाइंडर क्या है हमारा बच्चों, इवन है। तो हमारी जो नंबर होगा वो किस फॉर्म में होगा, a is equal to b q plus r. तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे a is equal to b की वैल्यू क्या थी, टू क्यू प्लस में r की वैल्यू क्या है, जीरो। तो a is equal to किस फॉर्म में आ गया, टू क्यू के रूप में। यही तो दिखाना था हमें, जब r जो है हमारा रिमाइंडर क्या हो, इवन नंबर हो, तो इवन नंबर्स के लिए हमारा किस फॉर्म में होगा, टू क्यू की फॉर्म में। और केस सेकंड क्या हो जाएगा बच्चों, when remainder equal to क्या है, वन, दूसरा केस, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, a is equal to b q plus r. तो यहाँ पे a is equal to b की वैल्यू क्या थी, टू क्यू प्लस में रिमाइंडर क्या आ गया, वन। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे a is equal to two q plus one. तो ओड वैल्यूज के लिए हमारा क्या आ गया यहाँ पे, टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में आ गया। बस यही चीज हमें दिखाना था, हैंड्स प्रूव्ड।
समझ में आ गई बात, क्लियर है? इस प्रॉपर वे में ही आपको क्वेश्चन करना है, अदरवाइज आप कोई शॉर्ट मेथड देखोगे तो आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। तो इसी वे में आपको क्वेश्चन करके आना है। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज NexaClasses को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि सभी एग्जाम्पल्स और NCERT का कंप्लीट सिलेबस आपको यहाँ पे मिलेगा और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आपको मैं यहाँ पे प्रोवाइड करूंगा जो हमारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। Thank you students for watching NexaClasses video.